आश्विन शुकल पक्ष की शष्ठी तिथी 9 अक्टूबर 2024 को दोपहर 12 बचकर 15 मिनट तक रहेगी, उसके बाद सप्तमी तिथी लग जाएगी आज का दिन आपके लिए कोई खास परिस्थिती बना रहा है। मीडिया तथा संपर्क सूत्रों के माध्यम से नई-नई जानकारिया मिलेंगी, घर के वरिष्ठ लोगों का सानिध्य और आशिर्वात बना रहेगा, आप अपने आपको मानसिक रूप से बहुत अधिक स्वस्थ महसूस करेंगे, निगेटिव ससुराल पक्ष के साथ संबंध ना दे, अन्यथा वापसी संभव नहीं है, सावधान व्यवसायक गतिविधियों में सुधार आएगा, तथा आर्थिक स्थिती भी मजबूत होगी, कोई इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे है, तो समय अनुकूल है, नौकरी में अभी जैसी परिस्थितियां चल रही है, उन्हें स्विकार करें, क्योंकि अभी किसी भी तरह का बदलाव संभव नहीं है, लव पति-पत्नी के बीच मधूर्ता पूर्ण संबंध रहेंगे, प्रेन संबंधों में स्थायत्व बनाये रखने के लिए कुछ समय एक दूसरे के लिए निकालना भी जरूरी है, बात कर भी देगा, किसी अनुगवी व्यक्ती की सलाह और मार्क दर्शन मिलने से आपको मानसिक तनाव से काफी हद तक रहत मिलेगी, पारिवारिक सदस्य के विवाह संबंधी उचित रिष्टा आ सकता है, कुछ आर्थिक परेशानिया आ सकती है, इसलिए बहुत ही सोच समझ कर ख कत आने पर तनाव लेने के बजाए किसी अनुगवी से मार्क दर्शन ले, ये व्यक्तिगत लक्षेओं को प्राप्त कर सकते हैं, बलकि इससे आपको पेशेवर जीवन में भी सफलता मिल सकती, है किसी भी प्रकार की रुकावट चाहे वह बाहरी हो या आंतरिक से बचने के लिए आवश्चक है कि आप अपने समय कासी धं से प्रबंधन करें, यदि आप अपनी दिंचरिया में बदलाव या सुधार की आवश्चकता महसूस करते हैं, तो इस पर विचार करना और तुरंत कार्यान वयन करना आपके लिए फायदेमंद रहेगा, आज के दिन आपके भीतर सामाजिक और राजनैतिक गतिविधियों के प्रती विशेश रुची जागरित हो सकती है, आप ना केवल अपने आसपास की घटनाओं और मुद्दों के बारे में अधिक जानने की इच्छा रखेंगे, बलकि उनमें सक्रिय रूप से भाग भी लेना चाहेंगे, यह रुची आपके लिए नए अफसरों, कादवार खोल सकती है, जहां आप अपने विचारों और द्रिश्टिकों को व्यापक स्तर पर प्रस्तुत कर सकते हैं सामाजिक और राजनैतिक कारियों में शामिल होना आपको समाज के प्रती अपनी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाएगा, और आपको अपने समुदाई के विकास और सुधार में योगदान देने का मौका मिलेगा, आपके लिए यह एक समय है, जब आप अपने आसपास के लोगों के के लिए काम कर सकते हैं, इसमें में आपकी नित्रित्व क्षमता और निर्णय लेने की शक्ति का भी परीक्षन होगा व्यवसाय की दृष्टी से भी आज का दिन आपके लिए अनुकूल है आपके कामों में उम्मीद से ज्यादा लाभ होने की संभावना है इससे आपको अप अपने प्रतिसपर्धी की गतिविधियों को नजरंदाजन ही करना चाहिए प्रतिसपर्धा के इस युग में अपने प्रतिद्वंदीहों की चालो और अरनीतियों पर नजर रखना आवश्चक है इससे आपको अपने व्यवसाय की सुरक्षा और वृध्धिसुनिश्चि इसलिए उनकी राय को ध्यान में रखकर निर्ने लेना और समस्याओं का का समाधान करना आवश्चक है शेयर बाजार में निवेश के लिए भी यह समय नुकूल है अगर आप शेयर बाजार में निवेश करने की सोच रहे हैं तो यह एक सही समय है हालां की योजना बनाकर और समझदारी से निवेश करना जरूरी है बिना पूरी जानकारी और सलाह के किसी भी प्रकार का निवेश करना जोखिम भरा हो सकता है इसलिए किसी विशेशग्य की इसलाह लेकर ही आगे बढ़े पारिवारिक जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके के लिए सुकूना और शांती से भरा रहेगा परिवार के साथ बिताया गया समयना केवल आपके रिष्टों को मजबूत करेगा बलकि यहाँ आपको मानसिक, शांती और संतुलन भी प्रदान करेगा पारिवारिक माहौल में इस सकारात मक्ता का लाब उठाते हुए आप अपने परिवार के साथ कुछ खास पल बिता सकते हैं इन पलों का महत्व समझते हुए आप अपने रिष्टों को और भी गहरा और मजबूत बना सकते हैं प्रेम संबंधों में भी स्थिर्टा बनाए रखने के लिए आपको प्रयास करना होगा किसी भी रिष्टे में उतार चड़ावा सकते हैं लेकिन धैर्य और स्मर्पन की भावना से आप अपने रिष्टे को बहतर बना सकते हैं अपने पार्टनर के साथ खुल कर बात करें और उनकी भावना का सम्मान करें इससे ना केवल आपके रिष्टे में स्थिर्ता आएगी बलकि यहाँ आपको एक दूसरे के और भी करीब। और आपको पेक्षित सफलता से दूर कर सकती है इसलिए अपनी प्राथमिक्ताओं को सही धंग से सेट करना और उनके अनुसार काम करना आवश्यक है अपने स्वभाव में समय के अनुसार बदलाव लाना भी आपके लिए जरूरी है हर परिस्थिती में। एक जैसा व्यवहार नहीं किया जा सकता इसलिए समय और परिस्थिती के अनुसार अपने व्यवहार में परिवर्तन लाना आपको अधिक प्रभावी और सफल्बना सकता है। ज़िए आप पुराने तरीकों पर अडे रहते हैं तो यहां आपके लिए हानिकारक हो सकता है। इसलिए नई सोच और नए द्रिष्टिकोंड को अपनाने के लिए तयार रहे। आज का दिन आपके लिए कई अच्छे अफसरों और संभावनाओं से भरा हो सकता है। भर देगी आपके दिन की सफलता का मुख्य आधार आपकी योजनाबध और अपने कारियों के प्रती आपकी एकागरता होगी यदि आप अपने हर काम को पहले से ही योजनाबध तरीके से करेंगे तो आपको निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। यहाँ आपको अपने लक्षे को तेजी से प्राप्त करने में मदद करेगा और साथ ही स्मय का सही धंग से उप्योग करने का मौका भी देगा। आज के दिन आप यात्रा की भी योजना बना सकते हैं, यह यात्रा नस्दी की हो सकती है या किसी दूर दरास के स्थान पर भी हो सकती। हैस यात्रा का उद्देश व्यक्तिगत या पेशेवर हो सकता है, लेकिन यहाँ आपके लिए सकारात्मक परिना। लाने वाली होगी यात्रा के दौरान नए लोगों से मुलाकात और नए अनुभव भी आपके जीवन में महत्व पूर्ण बदलाव ला सकते हैं, हालां की दिन के सकारात्मक पहलों के साथ साथ कुछ नकारात्मक परिस्थितियां भी हो सकती हैं, जिनका ध्यान रखना आवश अनावशक है सबसे पहले व्यर्थ की गतिविधियों में समय व्यतीत करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है दि आप अनावशक बातों और कारियों में अपना समय बर्बाद करते हैं, तो इससे आपके महत्व पूर्ण कारियों में रुकावट आ, सकती है, इसलिए आज नुकसान दाय कहो सकता है, ऐसे निवेश से आपको भारी नुकसान हो सकता है, इसलिए बहतर होगा कि आप इन से दूर रहे, अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं, तो किसी अनुगवी व्यक्ति या विशेशज्य की इसलाह लेना जरूरी है, उनके मार्क दर्शन से आ आप बहतर निर्णय ले सकते हैं और अपने पैसे को सुरक्षित रख सकते हैं, व्यवसाईक द्रिश्टी से आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा, आपके व्यवसाय संबंधी अधिकतर काम सुचारू रूप से संपन्न होते जाएंगे, इसके अलावा प्रतिसपर हो सकता है, अपने प्रतिसपर्धी हों से आगे बढ़ने के लिए आपको अपनी रणनीतियों पर ध्यान देना होगा और उन्हें सटीक्ता से लागू करना होगा, अगर आप सरकारी सेवा में कारियरत हैं, तो पबलिक डिलिंग करते समय विशेश, सतरक्ता बरते किसी भी प्रकार की गलती या अंदेखी आपके लिए प्रेशानी, खड़ी कर सकती है, इसलिए आज के दिना आपके लिए यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने कारियों को सही धंग से और पूरी, जिम्मेदारी के साथ करें, पारिवारिक जीवन में आज का दिन सुखद रहेगा, दामपत्य जीवन में मधुर्ता बनीर हेगी, जिससे आपको मानसिक शांती और संतोष का अनुभव होगा, अपने जीवन साथी के साथ कुछ खास समय बिताने का मौका मिलेगा, जिससे आ आपके संबंध प्रभावित हो सकते हैं, ऐसे में अगर संभव हो तो, प्रिन संबंधों से दूर रहना ही बहतर होगा, किसी भी प्रकार की गलतफमी या विवाद से बचने के लिए आज के दिन आपको सन्यम, और समझदारी से काम लेना होगा, आज का दिन आपके लिए मि नीमहत त्वपूर्ण है कि आप अपनी कार्यक्षमता पर विश्वास रखें और दूसरों से ज्यादा उम्मी देना पाले जब आप अपने आप पर भरोसा करेंगे और अपने कारियों को खुद पूरा करने का प्रयास करेंगे, तो आपके परिनाम अधिकसकारात्मक पर निर्भर रहनाक भीक भी आपकी कार्यक्षमता को कम कर सकता है और आपको उस तर पर नहीं पहुँचने। लक्षयों को प्राप्त करने पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, छात्रों को अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए और युवाओं को अपने करियर से संबंधित योजनाओ पर काम करना चाहिए। हालां कि आज के दिन कुछ नकारात्मक परिस्थितियों का भी सामना करना पड़ सकता है, सबसे पहले अपने खर्चों। पर नियंतरन रखना आवश्चक है, व्यर्थ के खर्चेना केवल आपकी वित्तियस्थी को प्रभावित कर सकते हैं, बलकि वे आपके लंबे समय के लक्षियों को भी नुकसान पहुचा सकते हैं, इसलिए बजट के अनुसार खर्च करें, और गैर जरूरी खर्चों से और भविष्य की योजनाओं को जरंदाज करना आपके, ये हानिकारक हो सकता है, इसलिए मनोरंजन के साथ साथ अपने करियर और जीवन के दीर्धकालिक लक्षियों पर भी ध्यान। आपके रिष्टों में भीदरार डाल सकता है, इसलिए अपने शब्दों और कारियों में साथ धानी बरतें और सुनिश्चित करें कि आप उनके प्रती सम्मान जनक व्यवहार कर रही हैं।